शुक्रवार को जिला प्रशासन द्वारा आयोजित पूर्व मानसून बैठक में पिछले साल आई बाढ़ को देखते हुए जिले में बाढ़ का खतरा होने वाली 341 गांव को किसी भी प्रकार की हानि नहीं होनी चाहिए, इस तरीके से नियोजन करने के आदेश जिलाधिकारी रविंद्र ठाकरे ने दिए। पिछले साल 28 और 29 अगस्त को मध्य प्रदेश के चौराई बांध के जल ग्रहण क्षेत्र में चंद घंटों में 414 मिलीमीटर बारिश हुई थी। परिणाम स्वरूप तोतला डोह बांध जो अट्ठानवे प्रतिशत भरा हुआ है, उसे चौराही बांध से बड़ी मात्रा में पानी मिला था। nagpur जिले के पारशिवनी, मौदा, सावनेर तालुका में पिछले 315 वर्षों में से सबसे ज्यादा बाढ़ आई थी, जो तोतला डोह के निर्वहन को बढ़ाने की आवश्यकता थी। सौभाग्य से प्रशासन की जागरूकता के कारण कोई हताहत नहीं हुआ था, लेकिन भारी वित्तीय नुकसान हुआ था। इसलिए इस साल मानसून की तैयारी करते हुए पिछले साल जो हुआ वह दोबारा नहीं होना चाहिए, ऐसे निर्देश जिला कलेक्टर ने बैठक में दिए। बैठक में जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुमछेकर, जिला आपदा प्रबंधक अधिकारी Ankush Gawande, resident deputy collector Avinash Katade सहित आपदा प्रबंध से जुड़े अन्य अधिकारी व कर्मचारी मौजूद थे। ऑनलाइन बैठक में राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल, राज्य आपदा प्रतिक्रिया बल, होमगार्ड, पुलिस, गैर सरकारी संगठन, रेड क्रॉस और अन्य लोगों ने भाग लिया। बैठक का परिचय जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी अंकुश गावंडे ने किया। कलेक्टर रविंद्र ठाकरे ने इस वर्ष के सभी विभागों की योजनाओं को अगले सात दिनों के भीतर कलेक्ट्रेट को सौंपने के निर्देश दिए। मौसम विभाग ने इस साल छियानवे से 104 फीसदी बारिश का अनुमान जताया है। साथ ही nagpur में 15 जून तक मानसून की बारिश शुरू हो जाएगी, इसलिए सभी नियोजन अगले महीने के भीतर पूरा करना है और इसके लिए सबसे पहले उन्हें जिले की 5 बड़ी और 12 मध्यम परियोजनाओं का पूरा ढांचागत ऑडिट करना होगा। इसके अलावा छोटी परियोजनाओं के साथ-साथ झील की भी देखभाल करनी होगी, ऐसा उन्होंने कहा। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार की रिपोर्ट।